हेलो एवरीवन, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे बिगेस्ट एंड स्मॉलेस्ट। बिगेस्ट का मीनिंग होता है सबसे बड़ा और स्मॉलेस्ट का मीनिंग है सबसे छोटा। तो इस शीट में हमें कुछ पिक्चर्स दी गई हैं। इन पिक्चर्स में हमें देखना है कि बिगेस्ट क्या है और स्मॉलेस्ट क्या है। सबसे पहले हमसे पूछा है कि टिक द स्मॉलेस्ट ट्री. तो स्मॉलेस्ट का मीनिंग हमने जाना सबसे छोटा। तो इन तीनों ट्रीज में से हमने सबसे छोटा ट्री जो है उस पर टिक करना है। तो अब ध्यान से देखो, क्या ये सबसे छोटा है या ये या फिर ये। तो हम देखकर ये पता लगा सकते हैं कि ये वाला ट्री सबसे छोटा है। तो यहाँ पर हम इसके नीचे टिक कर देंगे। अरे ये ट्री तो बहुत ही खराब बन गया, चलो इस टिक को हम थोड़ा सा अच्छा बनाते हैं। ये ट्री हमारा स्मॉलेस्ट ट्री है। नेक्स्ट हम देखते हैं, देखो यहाँ पर करके भी दिखाया है कि स्मॉलेस्ट ट्री पर टिक किया है। अब इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है टिक द बिगेस्ट एनिमल. इनमें से हमें बिगेस्ट एनिमल पर टिक करना है। और बिगेस्ट का मीनिंग क्या है? बिगेस्ट का मीनिंग है सबसे बड़ा। अब इन इमेजेस में देखना है कि सबसे बड़ा कौन सा एनिमल है। अब यहाँ पर हमें ढूंढना था कि सबसे बड़ा एनिमल, बिगेस्ट एनिमल कौन सा है। तो यहाँ हम इसको टिक करते हैं। क्या ये सबसे बड़ा है या फिर ये? ये तो सबसे छोटा है और इनमें सबसे बड़ा बिगेस्ट एनिमल तो यही है। इस पर हम टिक कर देते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है टिक द स्मॉलेस्ट फ्रूट. हमें जब भी कोई भी क्वेश्चन या पजल सॉल्व करनी है तो उसमें हमें देखना है कि कहीं पर स्मॉलेस्ट पूछा है और कहीं पर बिगेस्ट पूछा है। यहाँ कहा है हमें टिक करना है स्मॉलेस्ट फ्रूट को। इन फ्रूट्स में से कौन सा फ्रूट स्मॉलेस्ट है? तो आपने देख ही लिया है कि चेरी, मैंगो या फिर ये कौन सा फ्रूट है। आप देखिए और बताइए, यही जो है सबसे बिगेस्ट है और सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा है? चेरी। तो हम यहाँ पर टिक करेंगे, ये है स्मॉलेस्ट फ्रूट। और ये हमें आंसर में करके भी दिखाया है, चेरी को स्मॉलेस्ट फ्रूट पर टिक किया हुआ है। इस शीट में पूछा है टिक द बिगेस्ट बबल. तो इसमें यहाँ पर हमें बताना है कि ये जो बबल्स बने हुए हैं इनमें से बिगेस्ट कौन सा है। और बिगेस्ट का मीनिंग हमने क्या पढ़ा है? बिगेस्ट का मीनिंग है सबसे बड़ा। तो इन बबल्स में से सबसे बड़ा बबल कौन सा है? क्या ये है? नहीं, ये वाला बबल सबसे ही बड़ा बना है। तो चलो इस पर हम टिक कर देते हैं और साथ साथ देखो आंसर भी मैच करते हैं। यहाँ पर भी सबसे बड़े बबल पर टिक किया है। तो चलिए हम भी बबल के अंदर टिक करते हैं। इस तरह से हमने आज देखा है बिगेस्ट एंड स्मॉलेस्ट। एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। बिगेस्ट का मीनिंग है सबसे बड़ा और स्मॉलेस्ट का मीनिंग है सबसे छोटा। इस तरह से आप और भी इमेजेस देखिए, उनमें प्रैक्टिस करिए और अच्छी तरह से लर्न करिए। Happy learning everyone.